NCTE की आज बीएड को प्रात्मिक सिक्षक भरती से बाहर होने पर बड़ी मीटिंग है लेकिन दोस्तों इस मीटिंग से पहले ही देवे सर्मा ने चेर्मेन से कल मुलाकात की थी और उन्हों ने इन्हें आज मीटिंग में होने वाले फैसले के बारे में पहले ही बताया वो जानकारी हम आपको भी देने वाले हैं उस्ते पहले वीडियो को लाइक और बीएड जगत की हर एक बड़ी अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा NCTE की आज जो मीटिंग है वो लगभग 12 बच कर 30 मेट पर सुरू होने की संभावना बताई गई है इनके माध्यमशे और कहा गया है कि आज मीटिंग के बाद NCTE बीएड पर एहम फैसला लेते हुए एक आदेश जारी कर सकती है जो कि सौर्ट में हो सकता है उसमें सभी राज्यों को ये किलियर कर सकती है कि पुरानी और नई भरती में उन्हें अभी फिलहाल क्या करना है कल की वारता में चेयर्मैन ने साफ कहा कि सरकार की तरप से हमें कोई निर्देश नहीं है सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटिशन दाखिल करने के लिए इस आधार पर हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले के अनुसार ही जाएंगे क्योंकि बियड प्रात्मिक के लिए वैलिड नहीं है और इसी को लेकर आज यह मीटिंग कीज आ रही है जहां से आज एक एंसी टी का बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट के पच्छ में देखने को मिल सकता है मीटिंग के बाद एक बड़ी अपडेट हम आपको देंगे उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें